नमस्कार दोस्तों, शेयर बाजार से जुड़े हुए लोगों के लिए मार्केट कैप एक इंपोर्टेंट शब्द है तो आईए इस वीडियो में सरल भाषा में जानते हैं मार्केट कैप, लार्ज कैप कमपनीज तथा मिड कैप और स्माल कैप कमपनीज के विशे में मार्केट कैप किसी कमपनी के बकाया शेयरों का कुल बाजार मूल अर्थात मार्केट वेल्यू है, जो कमपनी की फानेंशियल पॉजीशन को रिप्रेजन करता है मार्केट कैप के आधार पर कमपनीज को तीन भागों में बाटा जाता है Stock market में listed सरवाधिक market cap वाली पहली 100 कमपनियों के share large cap कहलाते हैं इसके बाद 101 से 250 rank की कमपनियों को mid cap और 251 तथा इसके नीचे की rank वाली companies को small cap कहा जाता है large cap कमपनियों की total capital काफी बड़ी मात्रा में होती है इसलिए इसके मूल्यों में कम उतार चड़ाव देखने को मिलते हैं इसकी अपेक्षा, mid cap और small cap कमपनियों की capital कुछ कम होती है इसलिए इनके मूल्यों में अधिक उतार चड़ाव देखने को मिलते हैं